Hello friends and welcome back to the channel. मेरा नाम पूजा है और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो का टॉपिक ये है कि pregnancy रुकी है या नहीं रुकी है, ये हम ब्लीडिंग स्पॉटिंग के द्वारा कैसे जान सकते हैं, या फिर यूं कह लें कि अगर आपने एक्सपीरियंस किया है कि period से पहले आपको ब्राउन कलर का कुछ discharge आता है या फिर स्पॉटिंग से दिखाई देती है, ब्लीडिंग होती है स्टार्टिंग में, तो फिर उसकी वजह क्या है? क्या ये pregnancy का साइन है या फिर मिसकैरेज हुआ है? एक्चुअली में ये होता क्यों है, क्यों ये बार बार period से पहले ही फ्लैश होता है और आपको कंफ्यूजन भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो ब्लैक कलर की स्पॉटिंग होती है या ब्लीडिंग होती है, किसी भी महिला को ऐसा अगर होता है period से पहले, तो एक बहुत ही हेल्पफुल एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाती हूँ कि जैसे मान लीजिए कि आपके फिंगर्स में कहीं पे भी कट लग गया है और वहाँ से ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है, अगर उसको साफ नहीं किया जाए तो कुछ समय के बाद वो ब्राउन कलर का हो जाता है, या फिर कपड़े में कभी ब्लड लग गया है और उसको धोया ना जाए तो कुछ वक्त के बाद वो ब्राउन दिखाई देता है। हमारे शरीर के अंदर भी कुछ समस्याओं की वजह से इंटरनल ब्लीडिंग होती है जो कि बाद में आपके पैसेज से बाहर आती है और वो आपको ब्राउन कलर की इसलिए दिखाई देती है कि ये दोनों ही कंडीशंस में जो ब्लड होता है वो ऑक्सीडाइज्ड हो जाता है, यानी एयर के कांटेक्ट में आता है, तभी खून का रंग काला दिखाई देता है। ये कई सारी परिस्थितियों में महिलाओं में देखा जा सकता है। जैसे अगर एंडोमेट्रियोसिस की प्रॉब्लम है तो इसमें टिश्यू का ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होता है और वो फिर टूट टूट कर आपके पीरियड्स में धीरे धीरे बाहर निकलते हैं, जिसकी वजह से उनको ज़्यादा टाइम आपके पैसेज में रहने का अवसर मिलता है, जिसकी वजह से वहाँ के एयर के कांटेक्ट में आकर वो फिर ब्लैक कलर के स्पॉटिंग में चेंज हो जाता है। इसके अलावा अगर आपको हाइपोथायराइड की प्रॉब्लम है तो भी आप में ये प्रॉब्लम, ये लक्षण दिखाई दे सकते हैं। कई बार महिलाओं को इन्फेक्शन हो जाते हैं, जैसे कि यूटीआई इन्फेक्शन होना, किसी भी प्रकार का अगर यूरिन इन्फेक्शन भी आपको होगा तो इस तरह की स्पॉटिंग आप में नज़र आ सकती है। कई बार वुमेन के हार्मोनल चेंजेस की वजह से भी इंटरनली इस तरह की स्पॉटिंग दिखाई देती है। साथ ही साथ कई बार आपको अगर पीसीओडी की प्रॉब्लम है तो भी ये रेयर देयर आप में दिखाई दे सकता है। बहुत सारे रीज़न तो इसके होते हैं, लेकिन परेशान होने की बात कब है? तब जब आपका मिसकैरेज होता है, तब भी ऐसी संभावना होती है कि पहले स्टार्टिंग में ब्लीडिंग ब्राउन कलर की आती है और इसका केवल और केवल एक ही कारण है कि वो आपके पैसेज से धीरे धीरे आ रहा है, जहाँ से पीरियड्स का रास्ता है वहाँ से वो धीरे धीरे फ्लो में निकल रहा है, जिसकी वजह से एयर के कांटेक्ट में आकर के वो बार बार ब्राउन होता है।
सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि pregnancy के सिम्टम्स में क्या ऐसा देखा जाता है। तो देखिए, अगर पीरियड्स एक्सपेक्टिंग डेट के एक दो दिन पहले आया है या पीरियड्स के फ्लो के साथ आपको ब्लीडिंग हो रही है ब्लैक कलर की और इसमें आपको बदबू आती है, इससे आपको फीवरिश जैसा फील होता है या फिर कोई भी अन्य समस्या होती है, तो इस समय इमीडिएटली डॉक्टर को कंसल्ट करना है। ये किसी इंटरनल इन्फेक्शन का कारण हो सकता है, ये मिसकैरेज के भी साइन होते हैं, इसलिए डॉक्टर का कंसल्ट लेना इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इस समय मेडिकेशन की ज़रूरत है। और अगर आपको कभी कभार ऐसा होता है तो फिर एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये कभी कभार इसलिए भी होता है क्योंकि कई बार इंटरनली अगर आपने कोई चाइल्ड बर्थ कंट्रोल के लिए डिवाइस लगा रखी थी इंटरनली, उसको लगाने के बाद भी ऐसा हो सकता है या फिर रिमूव कराने के बाद भी ऐसा हो सकता है। pregnancy के लक्षणों में अगर आपको ब्लैक स्पॉटिंग से दिखाई देती है, ब्लैक यानी कि डार्क ब्राउनिश कलर की, तो वो एक्सपेक्टिंग पीरियड डेट के लगभग सेवन टू एट डेज पहले दिखाई देगी। स्पॉट्स जिसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग भी कहते हैं, तो ये काफ़ी अर्लियर होता है, पीरियड्स मिस होने से पहले सेवन टू एट डेज पहले ही होता है। और बहुत बड़ी समस्या ये होती है कि अगर पेट में गर्मी है, ठीक है, राइट, पेट में काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है, खाना खाते हैं उसके बाद खाना ठीक से पचता नहीं है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है, अपच होता है, तो इन कंडीशंस में भी आपको ऐसी दिक्कतें आएगी कि स्पॉटिंग बहुत ब्लैक जाएगी पीरियड्स आने से पहले। तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपके पेट को जो ठंडक देती हैं चीज़ें, जैसे फल फ्रूट सीजनल, काफ़ी ज़्यादा इन पे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, बहुत ही अच्छा फाइबर होता है, मिनरल्स होता है, ये लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि इंटेस्टाइन क्लीन हो सके और पेट की गर्मी शांत रहे। इसके अलावा आप चाहें तो सौंफ का पानी भी पी सकती हैं सुबह मॉर्निंग में उठने के बाद। साथ ही साथ जो आपकी ये समस्या रिपीटेशन पे बार बार पीरियड्स में अगर दिखाई दे तो आपके शरीर में आयरन की कमी हो जाएगी, जिसके लिए आपको रेड कलर के जितने भी फ्रूट्स होते हैं, जैसे कि आप अनार का सेवन करिए, चुकंदर, बीट रूट का सेवन करिए, इन सभी चीज़ों से आपके शरीर में जो ये प्रॉब्लम हुई है बार बार रिपीटेशन में, जिससे कि बहुत सारे आपके शरीर का जो इंटरनली लॉस हुआ है वो फिल हो पाएगा और आपकी बॉडी से जो ये रेड ब्लड की स्पॉटिंग की समस्या है वो भी दूर हटेगी। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि सही समय पे सही डिसीजन लेना है, अपने बॉडी को समझना है और इससे आपको मिसकैरेज हो या फिर अर्ली pregnancy हो या फिर अदर कोई रीज़न हो तो इससे आपको बहुत आसानी से पता लग जाता है। और इसके अलावा नॉर्मल पीरियड्स जो होते हैं वो ब्लैक कलर के कभी नहीं आते हैं। स्पॉटिंग अगर आगे भी आपको दिखाई देगी तो काफ़ी कम होगी, फिर फ्लो रेड कलर का स्टार्ट हो जाएगा। ब्लैकिश कलर का कंटिन्यूटी पे रहता है आपके पीरियड्स में कोई भी प्रॉब्लम, तो without any waste of time doctor को कंसल्ट करना है। तो आई रियली होप कि ये छोटे से वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिली होगी। अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना पसंद करती हैं तो आप वीडियो को लाइक कर सकती हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हैं। Thank you so much.